नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। Bihar विधानसभा के चुनावी अखाड़े में अपने योद्धाओं को उतारने की तैयारी अब Tejashwi Yadav ने भी पूरी कर ली है और यहां तक कि योद्धाओं की जो लिस्ट है वो Tejashwi Yadav ने बना ली है और सूत्रों के हवाले से खबर ये आ रही है कि उसका ऐलान भी कर दिया गया है। अब आपको बताते हैं कि ऐसे कौन-कौन से उम्मीदवार हैं जिनको इस बार चुनाव लड़ने के लिए टिकट मिल गया है, कौन-कौन से ऐसे योद्धा हैं जो इस बार चुनावी रण में उतरेंगे और पूरे दमखम के साथ ताल ठोकेंगे। आपको बता दें कि जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक आरजेडी ने बोध गया से सर्वजीत कुमार, भोजपुर के जगदीशपुर सीट से रामविष्णु लोहिया, रोहतास जिले की नोखा सीट से अनीता देवी, जमुई सीट से विजय प्रकाश, रामगढ़ सीट से पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर कुमार सिंह, बेलहर से रामदेव यादव, झाझा से राजेंद्र यादव, मखदूमपुर से सूबेदार दास, चकाई से सावित्री देवी, भोजपुर की शाहपुर सीट से राहुल तिवारी, जहानाबाद सीट से सुदय यादव को पार्टी का उम्मीदवार बनाया गया। फिर से हम अनाउंस कर देते हैं, जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक आरजेडी ने जो बोध गया से जो सीटें दी हैं वो सर्वजीत कुमार को, भोजपुर के जगदीशपुर सीट से राम विष्णु लोहिया, रोहतास जिले के नोखा सीट से अनीता देवी, जमुई सीट से विजय प्रकाश, रामगढ़ सीट से पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर कुमार सिंह, बेलहर से रामदेव यादव, झाझा से राजेंद्र यादव, मखदूमपुर से सूबेदार दास, चकाई से सावित्री देवी, भोजपुर की शाहपुर सीट से राहुल तिवारी, जहानाबाद सीट से सुदय यादव को पार्टी का उम्मीदवार बनाया गया है। राजद ने नवीनगर से डब्ल्यू सिंह और बेला से सुरेंद्र यादव को टिकट दिया, जबकि नवादा से राजबल्लभ यादव की पत्नी विभा देवी को टिकट दिए जाने की खबर आ रही है। तो ये उम्मीदवारों की जो लिस्ट है वो फाइनलाइज की जा चुकी है। हालांकि ये विश्वस्त सूत्र बता रहे हैं कि आरजेडी की तरफ से इन नामों पर मुहर लग गई है। ये योद्धा ऐसे होंगे जो इस बार के चुनावी रण में उतरेंगे। हालांकि ये कयास लगाए जा रहे थे कि आज Tejashwi Yadav प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इसका ऐलान करेंगे, लेकिन उससे पहले जिस तरीके से जेडीयू कार्यालय में अफरा तफरी मच रही है, लगातार वहां पर जेडीयू की तरफ से सिंबल दिया जा रहा है और पार्टियों और नेताओं के आने का सिलसिला जोरों पर हो रहा है, उसको देखते हुए अब ऐसा कहा जा रहा है कि Tejashwi Yadav ने भी इस पर मुहर लगा दी है। अब जल्द से जल्द आरजेडी की तरफ से भी इन नामों का ऐलान जो है वो कर दिया गया है और जो सूत्र के हवाले से खबर आ रही है कि इन योद्धाओं का नाम फाइनलाइज हो चुका है, अंतिम मुहर भी लग गई है। बस अब इंतजार है कि Tejashwi Yadav कब प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और इसका ऐलान करते हैं। हालांकि जिस तरीके से जेडीयू की एक्टिविटी बढ़ती जा रही है, उसको देखते हुए राजद की तरफ से ये नाम जल्द से जल्द फाइनलाइज किया जा चुका है। लेकिन बात करें लाल लालगंज सीट की या फिर महनार विधानसभा सीट की, तो ऐसी खबर आ रही है कि वहां से रामा सिंह चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। कल रात Tejashwi Yadav की मीटिंग रामा सिंह के साथ मुकेश रंजन की भी हुई। रामा सिंह और मुकेश रंजन ठीक आमने सामने थे, छः घंटे की बातचीत हुई, उसमें ये मुहर लगी कि महनार विधानसभा से सीट से रामा सिंह चुनावी रण में उतरेंगे और वहां पर मुहर लगा दी गई है। तो ये जो लिस्ट हमने आपको बताई, ये आरजेडी की तरफ से उम्मीदवारों की घोषणा है। यूं मान लीजिए कि Tejashwi Yadav अब इस पर मुहर लगाने ही वाले हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation. नमस्कार।